आपके iPhone से आपको कोई भी डेटा ट्रांसफर करनी है आपके विंडोज़ के कंप्यूटर पे या फिर विंडोज़ के कंप्यूटर से आपको iPhone पे ट्रांसफर करनी है, फिर चाहे वो फोटोज़ हो, वीडियोज़ हो, एक्सेल फाइल्स हो, वर्ड फाइल्स हो या पीडीएफ फाइल्स हो, तो आपके पास बहुत सारे तरीके हैं। उनमें से एक है क्लाउड सर्विस, जैसे कि ड्रॉपबॉक्स हो गया, गूगल ड्राइव हो गया। दूसरा हो गया कोई भी आप थर्ड पार्टी ऐप्स यूज कर सकते हो। तीसरा आप इनबिल्ट जो फाइल एक्सप्लोरर आता है वो यूज कर सकते हो, लेकिन वो मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ। वो क्यों नहीं रिकमेंड करता हूँ मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। एंड फोर्थ जो तरीका वो है iTunes, जो कंप्लीटली फ्री है। तो इस वीडियो में आपको सारे डिटेल्स दूंगा iTunes के बारे में, कैसे आपको ये फाइल ट्रांसफर करनी है। इतना ही नहीं, पूरा iTunes का ट्यूटोरियल भी दूंगा जिससे आपको पता चलेगा और बहुत सारी चीजें जो आप iTunes के थ्रू कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi, it's time for technology. सबसे पहले आपको iTunes download कर लेना पड़ेगा आपके कंप्यूटर के अंदर। वो आप माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से भी कर सकते हो और आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक भी मिल जाएगी एप्पल की, जो आप क्लिक करके वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। एक बार आपने ये डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर दिया है, उसके बाद आपको ये करना है कि आपका जो iPhone है वो आपके कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करना है यूजिंग द केबल जो आपके मोबाइल के साथ आई थी। तो वो लाइटनिंग पोर्ट आप जैसे कनेक्ट करोगे तो आपके iPhone में एक मैसेज आएगा, ट्रस्ट दिस कंप्यूटर. इसमें आपको ट्रस्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप जैसे ही iTunes खोलोगे तो सबसे पहले तो आपको आपकी Apple ID as well as password डाल के वहां पे लॉगिन कर देना है। अब सिंस आपका iPhone आपने कनेक्ट किया आपके कंप्यूटर के साथ, इसके वजह से आपको यहाँ पे एक आइकन दिखेगा आपके iTunes के अंदर जो कुछ iPhone की तरह दिखेगा। इस आइकन पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो अब आपको आपके iPhone के सारे डिटेल्स दिखेंगे। एंड यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको दिख रहा है music, movies, TV shows, photos. अब मैं एक एक करके हर एक कैटेगरी में आपको लेके जाऊंगा, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं म्यूजिक की। अब म्यूजिक ट्रांसफर करने से पहले मैं आपको दिखा दूं कि मेरे iPhone के अंदर म्यूजिक में कोई भी सॉन्ग्स एडेड नहीं है। अब आप जब वापस iTunes में आओगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिंक म्यूजिक, जो आपका अनटिक होगा, इसको आपको टिक कर देना है। एंड उसके बाद आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एंटायर म्यूजिक लाइब्रेरी या फिर सिलेक्टेड प्लेलिस्ट भी कर सकते हो, लेकिन फिलहाल हम एंटायर म्यूजिक लाइब्रेरी पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको ये करना है कि iTunes में आपको वो सॉन्ग्स ऐड करने हैं। तो लेफ्ट साइड ऊपर जहां पे फाइल लिखा हुआ है वहां पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, add file to library and add folder to library. तो अगर आप कोई स्पेसिफिक सॉन्ग ऐड करना चाह रहे हो तो फाइल करोगे, लेकिन अगर आपको पूरा का पूरा फोल्डर ट्रांसफर करना है जिसमें सारे सॉन्ग्स ऑलरेडी इंक्लूडेड है तो आपको सिलेक्ट करना होगा ऐड फोल्डर टू लाइब्रेरी। तो आप देख सकते हो कि डेस्कटॉप पे एक सॉन्ग्स करके फोल्डर है। अब इस फोल्डर के अंदर तीन सॉन्ग्स है, इसके ऊपर मेरे को क्लिक करके सिलेक्ट फोल्डर कर देना है। जैसे मैं सिलेक्ट फोल्डर करूंगा तो यहाँ पे अब आप देख सकते हो सिंक म्यूजिक के बाजू में थ्री सॉन्ग्स लिखा हुआ आ जाएगा, जिसका मतलब ये है कि ये तीन सॉन्ग्स मेरे iTunes की लाइब्रेरी में ऐड हो चुके हैं। अब नेक्स्ट आपको ये करना है कि ये सारे सॉन्ग्स आपको आपके iTunes से लेके आपके iPhone में ट्रांसफर करना है। एंड उसके लिए नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है सिंक का, उसके ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे आप सिंक पे क्लिक करोगे तो अब आप देख सकोगे कि सिंकिंग iPhone का मैसेज आपको ऊपर दिखेगा। एंड एक बार ये सिंक प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद जब आप अपने iPhone में आओगे तो वहां पे आपको वो तीन सॉन्ग्स लाइब्रेरी में दिखेंगे। तो बेसिकली ये वही तीन सॉन्ग्स है जो आपके iTunes की लाइब्रेरी में थे, एज वेल एज आपके कंप्यूटर के फोल्डर में भी थे। तो ये तो हो गया प्रोसेस आपको कैसे आपके सॉन्ग्स ट्रांसफर करने हैं आपके iPhone के अंदर। अब अगर आपको कोई सॉन्ग रिमूव करना है आपके iPhone में से, तो आपको इसके लाइब्रेरी में जो भी सॉन्ग रिमूव करना है उस पर राइट क्लिक करना होगा एंड वहां पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिलीट फ्रॉम लाइब्रेरी। जैसे आप डिलीट फ्रॉम लाइब्रेरी करोगे तो आपके iTunes की लाइब्रेरी से निकल जाएगा ये वाला सॉन्ग। अब वापस आपको आपके iPhone के आइकन पे क्लिक करना है, तो आप देख सकोगे कि यहाँ पे सिंक म्यूजिक के बाजू में थ्री सॉन्ग्स के जगह पे अभी टू सॉन्ग्स हो चुका है। नेक्स्ट आपको नीचे सिंक का जो ऑप्शन मिलता है उस पर वापस करना है क्लिक। तो इसे होगा ये कि जो थर्ड वाला सॉन्ग आपने अभी डिलीट किया आपके iTunes की लाइब्रेरी से, वो आपके iPhone से भी रिमूव हो जाएगा। तो कहने का मतलब एवरी टाइम आपको कोई भी चेंजेस करने हैं आपके iPhone में तो आपको सिंक पे क्लिक करना रहेगा। अब ये तो हो गया म्यूजिक के बारे में। अब चलते हैं मूवीज पे। तो मूवीज पे भी आप जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिंक मूवीज का, उस पर आपको क्लिक कर देना है एंड ऑटोमेटिकली इंक्लूड पे भी क्लिक कर देना है। अब आपको वही सेम प्रोसेस फॉलो करनी है जो आपने आपके म्यूजिक में किया है, दैट इज फाइल पे क्लिक करके आपको ऐड फोल्डर या फिर ऐड फाइल टू लाइब्रेरी करना है। तो जो भी मूवी आपको इसमें इंपोर्ट करना है वो आप ऐसे कर सकते हो। एक बार आपने वो इंपोर्ट कर दिया आपके iTunes के अंदर, उसके बाद अगेन सेम प्रोसेस फॉलो करना है, दैट इज आपको सिंक करना है आपकी लाइब्रेरी को आपके iPhone के साथ। एंड अगेन यही प्रोसेस आपको टीवी शोज में भी करना है और फोटोज में भी करना है। अब फोटोज में आप देख सकते हो कि मेरा iCloud photo फिलहाल ऑन है, इसलिए मेरे को कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिख रहा है। लेकिन अगर आप iCloud photos नहीं यूज कर रहे हो तो आपको वो सेम ऑप्शन दिखेंगे जो आपको म्यूजिक एंड मूवीज में दिखे थे। दैट इज उसी तरीके से आपको फाइल में आना है, लाइब्रेरी में वो पर्टिकुलर फोटो या पूरा फोल्डर ऑफ फोटोज ऐड करना है एंड सिंक्रोनाइज कर देना है। अब कुछ एडिशनल डेटा भी आप सिंक कर सकते हो आपके iPhone के साथ, उसके लिए आपको आना है इन्फो वाले टैब पे एंड इन्फो वाले टैब में सबसे पहला जो आपको ऑप्शन मिलता है वो है सिंक कॉन्टैक्ट्स विथ आउटलुक। तो यहाँ पे आप सिंक कॉन्टैक्ट्स पे टिक कर देंगे एंड फिर आपको Outlook as well as Windows contacts दोनों ही ऑप्शन मिल जाते हैं। तो अगर आपको कोई भी कॉन्टैक्ट्स ट्रांसफर करने हैं आपके कंप्यूटर से लेके आपके iPhone पे, तो ये प्रोसेस आप फॉलो कर सकते हो। सिमिलरली आप कैलेंडर की एंट्रीज भी आपके आउटलुक से ट्रांसफर कर सकते हो on your iPhone. And lastly अगर कोई बुकमार्क है आपके ब्राउजर में तो वो भी आप यहाँ से सिंक कर सकते हो। अब याद करके जब भी आप कोई भी चेंजेस करो iTunes में तो आपको सबसे पहले अप्लाई पे क्लिक करना है सो that ये सारे चेंजेस सेव हो जाए आपके iTunes की लाइब्रेरी में। अब ये तो हो गया कैसे आपको म्यूजिक, मूवीज, फोटोज ट्रांसफर करना है। लेकिन what if आपको कोई फाइल ट्रांसफर करनी है, जैसे कि कोई एक्सेल फाइल है या फिर पीडीएफ फाइल है या फिर वर्ड फाइल है, तो उसके लिए आपको आना है फाइल शेयरिंग के टैब में एंड यहाँ पे सबसे पहले हम पीडीएफ की एक फाइल ट्रांसफर करके देख लेते हैं। अब जो भी फाइल फॉर्मेट आप अपने iPhone में ट्रांसफर करना चाह रहे हो उस फाइल को एक्सेस करने के लिए एक ऐप भी होना चाहिए आपके iPhone में। तो जैसे यहाँ पे ऐप्स में मेरे को एक्रोबैट दिख रहा है, तो ये एक्रोबैट मेरे iPhone में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, इसलिए मुझे यहाँ पे वो ऑप्शन दिख रहा है। तो नेक्स्ट मुझे एक्रोबैट का जो ऐप है उसके ऊपर क्लिक करना है। अब मेरे कंप्यूटर के डेस्कटॉप पे मेरे एक पीडीएफ फाइल है, इस पर्टिकुलर फाइल को मेरे को ट्रांसफर करना है मेरे iPhone के ऊपर। तो iTunes में एक्रोबैट पे क्लिक करके नीचे आपको एक ऐड फाइल का ऑप्शन दिखेगा। ऐड फाइल पे आप जैसे क्लिक करोगे तो अब आपको वो वाली फाइल इंपोर्ट कर देनी iTunes के अंदर और उसके लिए उस पर्टिकुलर फाइल पे क्लिक करके आपको ओपन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओपन पे क्लिक करोगे तो अब आप देख सकते हो कि वो वाली पीडीएफ फाइल मेरे iTunes में इंपोर्ट हो चुकी है। एंड नेक्स्ट आपको इतना ही करना है कि आपको क्लिक करना है सिंक पे। तो जैसे आप सिंक पे क्लिक करोगे तो ये वाली फाइल ट्रांसफर हो जाएगी मेरे iPhone के ऊपर। अब मुझे इस पर्टिकुलर फाइल को अगर एक्सेस करना है मेरे iPhone पे तो सबसे पहले मेरे को वो वाला ऐप खोलना पड़ेगा, that is Acrobat का ऐप। एंड वहां पे नीचे मुझे फाइल्स का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करना होगा एंड वहां मुझे सिलेक्ट करना है ऑन this iPhone. याद रखना ऑन this iPhone के अंदर ही आपको जाना है, वहीं पे आपको वो वाली फाइल दिखेगी। तो एक बार जैसे मैं ऑन this iPhone पे क्लिक करूंगा तो अब मुझे वो वाली फाइल दिख जाएगी जो मेरे कंप्यूटर से ट्रांसफर हुई है। एज वेल एज उस iPhone के अंदर एक और फाइल पड़ी हुई है जो ऑटोमेटिकली मेरे iTunes के साथ सिंक्रोनाइज हो जाएगी। अब इस पर्टिकुलर फाइल को मेरे को मेरे कंप्यूटर पे सेव करना है तो उस फाइल पे सिलेक्ट करना होगा एंड नीचे मुझे सेव का ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करना होगा एंड वहां पे मेरे को सिलेक्ट फोल्डर जैसे मैं करूंगा तो ये वाली फाइल मेरे उस पर्टिकुलर फोल्डर में ऐड हो जाएगी। तो आप देख सकते हो कि डेस्कटॉप पे ये वाली फाइल ऐड हो चुकी है जो मेरे iPhone से आई हुई है। अब जैसे आपने पीडीएफ की फाइल ट्रांसफर की, वैसे हम एक्सेल की फाइल भी ट्रांसफर कर देते हैं। तो उसके लिए आपको एक्सेल के ऐप पे क्लिक करना होगा एंड नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा ऐड फाइल एंड सेम आपको प्रोसेस फॉलो करना है, that is आपका जो भी एक्सेल फाइल है उसको सिलेक्ट करना है एंड नीचे आपको ओपन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप ओपन पे क्लिक करोगे तो ये iTunes की लाइब्रेरी में ऐड हो जाएगा और आपको इसको सिंक कर देना है। तो आप देख सकते हो कि फिलहाल सिंकिंग हो रहा है एंड एक बार सिंकिंग प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है उसके बाद जब मैं iPhone में आता हूं, एक्सेल के ऐप के अंदर आता हूं, तो वहां पे मुझे ऑन my iPhone पे क्लिक करना है एंड यहां आपको वही फाइल दिख जाएगी जो मेरे कंप्यूटर के अंदर थी। तो ये सेम प्रोसेस आप हर फाइल टाइप के साथ कर सकते हो, वेदर हो पीडीएफ हो, एक्सेल हो या वर्ड हो। अब अगर आपको पिक्चर्स एंड वीडियोस आपके iPhone से ट्रांसफर करने हैं आपके कंप्यूटर के ऊपर, तो आप फाइल एक्सप्लोरर में जैसे ही आओगे तो वहां पे आपको लेफ्ट साइड एक ऑप्शन मिलेगा iPhone. iPhone पे आपको क्लिक करके आपको इंटरनल स्टोरेज पे क्लिक करना है। वहां पे आपको DCIM करके एक फोल्डर मिलेगा एंड उसके अंदर आपको एक और फोल्डर मिलेगा एंड ये फोल्डर के अंदर सारे पिक्चर्स एंड वीडियोस है। आपको इतना ही करना है कि इस फोल्डर को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है आपके कोई भी डेस्टिनेशन के ऊपर। लेकिन जैसे कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया कि ये वाला जो प्रोसेस है वो 100% रिलायबल नहीं है, और वो इसलिए क्योंकि अगर आप कोई बड़ी फाइल को ट्रांसफर करना चाह रहे हो आपके iPhone से लेके आपके कंप्यूटर पे, तो तब वो ट्रांसफर का जो प्रोसेस है वो अटक जाता है बीच बीच में। तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको वो बड़ी फाइल को iTunes के थ्रू ट्रांसफर करनी चाहिए, जिसका प्रोसेस मैं आपको अब बताता हूं। तो सबसे पहले आपको आना है आपके iPhone में। वहां पे आपको सपोज ये वीडियो फाइल मेरे को ट्रांसफर करनी है मेरे कंप्यूटर में, तो इसमें मेरे को पहले इसको शेयर करना होगा। जैसे मैं शेयर के आइकन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मुझे ऑप्शन मिलेगा save to files. Save to files पे क्लिक करने के बाद मेरे को क्लिक करना है ऑन my iPhone एंड ऑन my iPhone में मैं कोई भी फोल्डर के अंदर इसको सेव कर सकता हूँ, लेकिन फिलहाल इसको मैं आई मूवी के अंदर सेव करने वाला हूँ। अब जैसे मैं iTunes में आऊंगा एंड I movie के ऐप पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हो कि वो वाली वीडियो फाइल ऑलरेडी आ चुकी है यहाँ पे। अब इस पर्टिकुलर फाइल को अगर मुझे मेरे कंप्यूटर में ट्रांसफर करना है तो उस फाइल पे मुझे सिलेक्ट करना है एंड उसके बाद नीचे मुझे एक ऑप्शन मिलेगा सेव का, उस पर क्लिक करना रहेगा। जैसे मैं सेव पे क्लिक करूंगा तो अब मैं डेस्टिनेशन सिलेक्ट करके सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक कर दूंगा। एंड अब जब मैं डेस्कटॉप पे आता हूं तो आप देख सकोगे कि वही फाइल जो मैंने iPhone से इंपोर्ट की थी वो अब मेरे कंप्यूटर में ऑलरेडी आ चुकी है। अब नेक्स्ट अगर मुझे चेक करना है कि ऐसे कौन सी कौन सी फाइल्स है जो मेरे कंप्यूटर से ट्रांसफर हुई है मेरे iPhone के ऊपर, तो उसके लिए मुझे लेफ्ट साइड पे एक ऑप्शन मिलता है ऑन my device. उसके नीचे मेरे को म्यूजिक, मूवीज, टीवी शोज, हर टैब पे मैं जब भी क्लिक करूंगा तो मुझे पता चलेगा कौन सी सॉन्ग्स या कौन सी मूवीज है जो मेरे iPhone में फिलहाल एग्जिस्ट कर रही है। अब ये तो हो गया पूरा प्रोसेस कि आपको कैसे फाइल्स ट्रांसफर करनी है आपके iPhone में, लेकिन और भी बहुत सारी चीज़ें जो iTunes आपके लिए करता है, तो उसके लिए आपको आना है समरी में। समरी में आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप का। तो फिलहाल आप देख सकते हो कि मैं iCloud में बैकअप कर रहा हूं, लेकिन अगर आप iCloud backup नहीं कर रहे हो तो आपको दूसरा एक ऑप्शन मिलता है, दैट इज दिस कंप्यूटर. लेकिन याद रखें जब भी आप अपने कंप्यूटर में बैकअप क्रिएट करते हो तो आपको एनक्रिप्ट लोकल बैकअप पे टिक मार्क कर देना है एंड यहाँ पे आपको एक पासवर्ड भी सेट कर देना है। इतना ही नहीं, यहाँ पे जो आप पासवर्ड सेट करते हो वो आप बिल्कुल ही मत भूलना, क्योंकि अगर आप ये पासवर्ड भूल गए तो ये बैकअप आप एक्सेस ही नहीं कर पाओगे। तो एक बार आपने ये सिलेक्शंस कर दिए, उसके बाद आप बैकअप नाउ पे क्लिक कर सकते हो एंड इन फ्यूचर जब आपको इस बैकअप को रिस्टोर करना है तो यहाँ पे आपको रिस्टोर बैकअप का भी ऑप्शन मिल जाता है। एंड नेक्स्ट अब नीचे जब आप आओगे तो आपको कुछ एडिशनल ऑप्शन भी मिलते हैं। उसमें सबसे पहले आपको जो ऑप्शन मिलता है वो है sync with this iPhone over WiFi. That is, अगर आप एक वायर्ड कनेक्शन नहीं क्रिएट करना चाह रहे हो लेकिन आप वाईफाई के थ्रू इस iPhone को सिंक करना चाह रहे हो तो वो करने के लिए आपको यहाँ पे टिक मार्क करना होगा। नेक्स्ट आपको ऑप्शन मिलता है sync only check songs and videos, ये भी आप कर सकते हो लेकिन मैं इसको अनटिक ही रहने देने वाला हूँ। इसके सिवा आपको और भी एडिशनल कुछ ऑप्शन मिलते हैं, लेकिन वो मैं ज्यादा डिटेल में आपको इसलिए नहीं बता रहा हूँ, नहीं तो ये वाला जो वीडियो है बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो ये तो हो गया सारा प्रोसेस जो आप विंडोज के कंप्यूटर में कर सकते हो एंड ये सेम प्रोसेस आप कर सकते हो आपके मैकबुक पे भी, लेकिन फर्क इतना है कि आपको ये सारे ऑप्शंस अब iTunes की जगह पे आपके कंप्यूटर के फाइंडर में मिलेंगे। तो प्रोसेस आपका सेम ही है मैकबुक पे, सिर्फ इसका लोकेशन चेंज हो गया है। एंड अगर आपको म्यूजिक एक्सेस करनी है तो वो सारी म्यूजिक आपको एक सेपरेट ऐप में मिलती है which is known as music app. तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो के लिए। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। एंड अगर इस चैनल पे आप पहली बार आए हो तो इस चैनल पे मैं ऐसे ही टेक्नोलॉजी रिलेटेड वीडियोस करता हूँ, तो सब्सक्राइब कर सकते हो। देखते रहिए ologyntech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।